हमने Insert Tab देखे थे ना, Insert Tab में हमने टेबल देखे थे। टेबल होता क्या बताओ जरा मुझे एक बार। टेबल का मतलब क्या है? टेबल का मतलब कुर्सी टेबल क्या नहीं, क्या सॉफ्टवेयर की बात हो रही है ना, रो और कॉलम का समूह, ठीक है। और सेल तो ऑटोमेटिक बन रहा है ना, देखो ध्यान से देखो आप, सेल मतलब एक डिब्बा, ठीक है, एक चौकोन बॉक्स को क्या बोल रहे हैं अपन, सेल। और रो बन रही है और कॉलम बन रही है, सेल ऑटोमेटिक बनेंगे। अब सेल की संख्या कैसे डिफाइन होती है बताओ जरा मुझे। सेल की संख्या हम कैसे निर्धारित करेंगे, कितनी होगी? रो और कॉलम के ऊपर ही डिपेंड है ना, दोनों मल्टीप्लाई होते हैं। जैसे रो की संख्या कितनी यहाँ बताओ मुझे, रो की संख्या कितनी है? चार है, और कॉलम चार ही है ना, तो कितनी हो जाएगी कॉलम, मतलब सेल कितनी हो जाएगी? चार रो है, चार कॉलम है, तो कितना हो जाएगा? सोलह। आठ तो नहीं होंगे ना, नहीं, ठीक है। तो इतना बनाना बन गया था आपसे। उसके बाद हमने और क्या देखे थे बताओ, इसमें डाटा एंटर करना था, हर किसी से बन जाएगा। साथ ही हमने यहाँ टेबल डिज़ाइन और लेआउट दो टैब देखे थे जो कि टेबल के अंतर्गत क्लिक करने पे आती है। तो एक हमने देखे थे फॉर्मेटिंग वाली, जिसके अंतर्गत टेबल स्टाइल देखे थे ये। तो ये सारी चीज़ें आप उपयोग कर लेना, कोई भी एक करके देख लो, बन जाएगा सभी। फिर हमने मैनुअली फॉर्मेट करना भी बताया था मैंने। मैनुअली कैसे, आप एक एक सेलेक्ट करके होम टैब में आपको दिख रहा है, जैसे सेटिंग दिख रही है, बॉर्डर लाना नहीं लाना, अलाइनमेंट क्या रखना है, ये फॉर्मेटिंग सारे ऑप्शन ये जैसे हम फॉन्ट सेलेक्ट करते हैं वैसे ही रहते हैं। अब देखो यहाँ आपको जो है कुछ और चीज़ें देखने को मिलेगी। देखो जब हम ऑटो फॉर्मेटिंग कर देते हैं तो यहाँ देखना ध्यान से, ये देखो यहाँ अपना जो है ये ऑटोमेटिक, ये प्री डिफाइन है, परंतु हम चाहते हैं कि ये जो बैकग्राउंड इसका ये चेंज हो, तो हम मैनुअली करना चाहते हैं ना, ठीक है। तो मैनुअली करने के लिए देखो यहाँ भी सेटिंग दिया है, वही शुरू वाला ऑप्शन, तो इसमें से भी आप अपनी मर्जी से सेलेक्ट कर सकते हैं। तो ये देख लेना आपकी ज़रूरत जो भी हो। फिर एक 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 चीज़ और देखो, यहाँ पे बॉर्डर दिख रही है, तो जैसे इसको सेलेक्ट करते हैं देखो बॉर्डर स्टाइल यहाँ देखिए दिख रही। अभी बॉर्डर स्टाइल ऐसा मत बोलना कि ऐसे सेलेक्ट करने पे आ जाएगी, आई क्या, खिंच गई है ना। पर इस बॉर्डर में और इस बॉर्डर में अंतर है कि नहीं है? क्यों? क्योंकि हमने डिज़ाइन के अंतर्गत जो बॉर्डर है वो चेंज करे थे। अब आप चाहते दूसरी, तो यहाँ से आप ये वाली सेलेक्ट कर लो मान लो, ठीक है। और फिर से क्या करो, ये जहाँ से भी आपको जिससे रहता है ना, एक मकान हमने बना चुके पहले से, तो कमरे हमको पता नहीं था कितने लगना, तो हमने क्या करे, बाद में भी हम डिसाइड कर सकते हैं कि भाई अगर बड़ा हॉल बना दी तो हम बाद में तीन कमरे बना सकते हैं, बना सकते हैं। और धोखे से तीन कमरे बना दिए, बाद में उसको क्या करना है, हॉल में बनाना, ठीक है। हॉल में तो तोड़ना पड़ेगा, तो यहाँ तोड़ना और जोड़ना, अभी तो हमने क्या करे हैं, जोड़े हैं। जोड़े मतलब एक बड़े हॉल को हमने छोटे हॉल यानी कि बड़े सेल को छोटे छोटे भागों में बांट दिए। पर आपको कोई बोले कि इसको हटाना है तो देखो यहीं पे इरेजर दिया है। इरेजर मतलब समझते हैं ना, हटाना। जैसे आपके पास रबर होती ना कंपास बॉक्स में, देखो ये इस भाग को हटा दिए, मतलब ये वाला हॉल बन गया बड़ा बड़ा सेल, इसको भी हटा दिए, इसको भी हटा दिए, इसको भी हटा दिए। तो देखो अब इसको भी हटाना है तो देखो यहाँ से भी हम इसको हटा सकते हैं। तो ये आपकी बॉर्डर को हटाने का काम करता है, कौन, इरेजर, ठीक है। और ड्रॉ टेबल क्या करता है, ड्रॉ टेबल आपका जो है अलग से टेबल बनाना है तो भी इस प्रकार आप बना सकते हो। देखो इतना बड़ा बनाना ये बन गया। अब मुझे बताओ ये तो हो गया बाउंड्री, अब बाउंड्री के अंदर आप क्या करोगे भाई, छोटे छोटे भाग बनाओगे ना, तो आप कॉलम बना लो या रो बना लो, आपकी मर्जी। देखो हमने ये रो बना लिए, उसके बाद आप क्या करो और फिर से ये देखो ये रो बना लिए, उसके बाद और यहाँ से हमने जितनी बनाना है, ठीक है, ये बना लिए। अब आप कॉलम बनाना चाहते हैं तो अपनी मर्जी से बनाने का हो रहा है, पर इसमें मेहनत ज़्यादा नहीं लग रही, लग रही ना। तो ये इसका उपयोग कब किया जाएगा ये तो पता चल गया होगा आपको कि बन जाने के बाद हमको जब मॉडिफिकेशन करना है, मतलब संशोधन करना है, तो उसके लिए किसका उपयोग होगा, ड्रॉ टेबल का। हालांकि आप बनाना चाहे तो बना सकते हैं अपनी मर्जी से, परंतु इतने में इतनी मेहनत से अच्छा हम क्या करेंगे, सीधे इंसर्ट टेबल में नहीं जाएंगे, ये वाला ऑप्शन हमारे लिए सबसे अच्छा है। तो आप इस ऑप्शन का उपयोग कब करोगे बताओ मुझे, ड्रॉ टेबल का मॉडिफाई करने के लिए। मॉडिफाई करना मतलब जैसे बड़ा सेल है उसको छोटे भाग में बांटना, और इरेजर का उपयोग कब करोगे, हाँ हटाना है, जैसे ये बॉर्डर को हटाना है, ठीक है, तो इसका उपयोग करोगे। दोनों समझ में आ गए। डिलीट बन गया था क्या आपसे? डिलीट का मतलब होता है सेल, तो आप समझ जाओ एक डिब्बा, ये वाला, ये चौकोन बॉक्स, इसको ही डिलीट करना, पर उसकी ज़रूरत हमको नहीं पड़ती, इसलिए अभी हम देख भी नहीं रहे। कॉलम समझ गए थे? कॉलम मतलब क्या होता है कि जब भी आपको ये जो कॉलम है, इस कॉलम को मान लो, ये वाला कॉलम को हमको हटाना है, तो किसका उपयोग करोगे आप, डिलीट कॉलम। रो मतलब होता है आड़ी लाइन, कौन सी, ये वाली जो लाइन है इसको बोलते हैं रो, और रो को हटाना मतलब क्या है, डिलीट रो, और पूरा टेबल हटाना है। अब देखो टेबल हटाने के लिए ऐसा सेलेक्ट करने की जरूरत नहीं है, ये तो फॉर्मेटिंग के लिए है। हमने कर्सर कहाँ रखे बता जा रहा है, टेबल में कहीं ना कहीं रखा कि नहीं, भले ही वो किसी भी रो, किसी भी कॉलम में, किसी भी सेल में हो, हम सीधे जाकर क्या करेंगे, डिलीट टेबल, हट गया। तो ये बेसिक काम हमसे बन जाना चाहिए। उसके बाद मैंने बताया था आपको इंसर्ट करना, बताया था एक रो मतलब हम यहाँ कर्सर रखे हैं कौन से, थर्ड नंबर पे, तो हमको सेकंड नंबर पे, थर्ड नंबर पे ही रो लाना है, मतलब सेकंड के बाद, तो हम करेंगे इंसर्ट एबव। और अगर हमको थर्ड के बाद फोर्थ में लाना तो क्या करोगे, इंसर्ट बिलो। और अगर इसके साइड में, साइड में मतलब राइट साइड में कोई कॉलम लाना है, कॉलम ही आएगा, और या फिर लेफ्ट साइड में कोई कॉलम लाना, तो क्या करोगे, इंसर्ट लेफ्ट या इंसर्ट राइट। ये कॉलम है दो, है ना, लिखा नहीं है वहां पर, आप समझोगे। अब आप इस चीज़ से अंदाज़ा लगाओ, देखो ऊपर और नीचे लिखा है, ऊपर और नीचे मतलब क्या है, रो, और रो की क्या होती है, हाइट होती है विड्थ होती है, बताओ, हाइट ही होगी ना। देखो रो कैसे में है, आड़े में, तो आड़े में तो वो कहीं तक भी जा सकती है, तो चौड़ाई तो होगी नहीं, चौड़ाई मतलब विड्थ, तो हाइट होगी, कितनी होगी, हाइट। अब हाइट कितनी होगी, देखो यहाँ पे देखो आपको कुछ चेंज नजर आता होगा, दिख रहा, ये देखो, देखो यहाँ कर्सर दिख रहा है, थोड़ा ऊपर जाओ बॉर्डर पे, देखो क्या दिख रहा है, क्या दिख रहा है चेंज होते हुए, देखो है ना, देखो एक एरो ऊपर और एक एरो नीचे, इसका मतलब खींच दो, ठीक है, वो दोनों तरफ आ रही मतलब क्या है, खींचो, देखो हाइट बढ़ गई। और हाइट आप चाहते हो कि भविष्य में कम करना तो आप कम भी कर लेना, ठीक है, तो वो आपकी मर्जी, ठीक। इसके अलावा देखो यहाँ पे भी लाओगे तो क्या आ रहा है, लेफ्ट और राइट, और लेफ्ट और राइट जैसे ही आ जाएगा समझ जाओ कॉलम है वो, और लेफ्ट और राइट मतलब विड्थ है, कॉलम की क्या होगी विड्थ, और रो की क्या होगी हाइट, समझ गए। चलो अब एक हम सिंपल टेबल बनाते हैं, इसमें हमने ज़्यादा वो कर दी है, है ना, मतलब क्या बोलते हैं उसको, हाँ लीपा पोती, या फिर लीपा पोती का आप बोल दो मेकअप, है ना, मेकअप को लीपे पोती बोलते हैं, क्योंकि एक चीज़ तो लगाते नहीं है, दे बिल्कुल प्लास्टर पे प्लास्टर, पुट्टी क्या बोलते हैं उसको, एक लेयर दूसरी लेयर फिनिशिंग, फिर कौन सा क्या भगवान जाने क्या होता है, ठीक है। यूट्यूब में वीडियो देखना पड़ेगा, किसी से पूछना मत, पिट जाओगे, ठीक है। यूट्यूब में वीडियो देख लेना, यूट्यूब में सब चीज़ें हैं, ठीक है। चलो इसको डिलीट कैसे करें बताओ, डिलीट, यहाँ जाके डिलीट टेबल, एक एक करके डिलीट करोगे ज़्यादा दिक्कत हो जाएगी। चलो अब दूसरा काम हम करते हैं, पहले तो हमने यहाँ से बनाए, ये बन गया होगा आपसे, बन गया, रो और कॉलम समझ गए। अब देखते हैं हम सेकंड नंबर का ऑप्शन, इंसर्ट टेबल, ले देखे वही काम करेगा पर विधि चेंज हो जाएगी। क्लिक करें, क्लिक करोगे देखो क्या आया, ये इसे क्या बोलते हैं, डायलॉग बॉक्स, समझ गए। आप ऐसा मत बोलना कि इंसर्ट टेबल का है डायलॉग बॉक्स नहीं है, सिर्फ नाम चेंज हुआ है, डायलॉग बॉक्स ही है। अब देखो ध्यान से क्या ऑप्शन है, कॉलम और एक रो। कॉलम कितने चाहिए आपको पता है, सीरियल नंबर, नेम, एड्रेस, कितनी फील्ड चाहिए पहले से पता होगी, नहीं पता बाद में भी कर सकते हैं। तो आप मान लो कितने कॉलम चाहते हो, तीन। रो आपको पता है, दो भी आगे सफिशियंट, क्योंकि आगे ऑटोमेटिक हम ला सकते हैं, टैब दबाते जाओ कीबोर्ड से और आगे आते जाती है। तो एक लगभग तरीका ले लो भाई, हम पाँच ले लेते हैं। फिर नीचे ऑप्शन दिया है कि सभी कॉलम फिक्स रहेंगे क्या, फिक्स मतलब एक की चौड़ाई जितनी है सबकी एक सी होना चाहिए, तो फिक्स्ड रहना चाहिए। या फिर आप चाहते हैं ऑटो कंटेंट, मतलब सीरियल नंबर की चौड़ाई कम रहती कि नहीं, नेम की रहती ज़्यादा, किसी का नाम बहुत बड़ा है, एड्रेस बहुत ज़्यादा रहता है, तो यहाँ पे कंटेंट के हिसाब से ले सकते हैं। कंटेंट मतलब जिसको जितनी जगह लग, लग रही है वो उतनी जगह खुद ले लेगा, ठीक है। तो सेकंड नंबर का ऑप्शन, और ये विंडो के अकॉर्डिंग रहता है। देखो विंडो कहाँ तक है, देखो यहाँ ध्यान से देखो, एक पॉइंट लगा होगा, ये देखो इधर ऊपर यहाँ पे क्या लगा है, पॉइंट। थोड़ा छोटा करते हैं ना, इसको पहले हटाता हूँ मैं और थोड़ा छोटा कर लेते हैं। आप दिख रहे विंडो देखो कहाँ से कहाँ तक है, ये पूरा पेज है, पर आपका विंडो का साइज ये दिख रहा है, देखो ये वाला पॉइंट से लेकर ये वाला पॉइंट। अब ये जो बाकी की जगह छूटी क्या है, ये देखो इधर छूटी ना जगह, आपका टाइपिंग कहाँ से हो रहा है ध्यान से देखो नीचे, यहाँ शुरू से क्यों नहीं हो रहा है, और टाइपिंग भी होकर कहाँ तक जाएगा, यहीं तक जाएगा कि इधर तक जाएगा। तो ये जो बाकी की जगह बची इसे बोलते हैं मार्जिन। मार्जिन मतलब समझ रहे हैं ना, मार्जिन मतलब पेज में जो जगह प्रिंट होने से बच जाती है, यानी कि जहाँ टेक्स्ट नहीं रहता उसे क्या बोलेंगे, मार्जिन। और मार्जिन कितनी होती है, दो तो आपको पता चल गई, लेफ्ट होती है और एक राइट, क्या ऊपर नीचे नहीं छूटती?
तो इसको बोलेंगे टॉप और बॉटम। ऊपर वाले को क्या बोलेंगे? टॉप। देखो आप देखो यहाँ से टाइप होना तो ऊपर से कहाँ से हो रहा है, इतना जगह है, तो इतनी जगह क्या बोलेंगे? मार्जिन। और नीचे भी देखो ध्यान से, आप देखो यहाँ देखो पेज कहाँ तक है, यहाँ तक, पर आपकी मार्जिन जो है देखो यहाँ तक है। तो मार्जिन छोड़ना जरूरी कि नहीं? जरूरी है ना, कम ज़्यादा हो सकती है आपकी ज़रूरत के हिसाब से। जैसे आप देखो कभी स्टाम्प पेपर देखे प्रिंट हुआ वाला, तो उसमें देखना थोड़ा दूरी से रहता है, रहता है और ऊपर से भी रहता है। तो ऊपर क्योंकि वो छपता होगा, दस रुपये के स्टाम्प पचास रुपये के स्टाम्प छपता है कि नहीं, तो ऊपर से हमको ज़्यादा छोड़ना पड़ता है। और लेफ्ट राइट से अपने हिसाब से, तो लेफ्ट से ज़्यादा क्यों छूटा रहता है स्टाम्प में, बताओ जरा। नोटरी करवाते कि नहीं? सुने नोटरी, सील ठप्पा लगवाना, सिग्नेचर कराना। अब आप टेक्स्ट यहाँ से प्रिंट कर दोगे किनारे से, वो कहाँ लगाएगा, और फिर पढ़ेगा उसमें कोई सामने वाला जिसके लिए स्टाम्प बनवाए हैं, तो फिर सील लगाएंगे तो क्या होगा, टेक्स्ट दबेगा नहीं। तो उसी को बचाने के लिए क्या जरूरी होता है, मार्जिन। समझ गए कितनी मार्जिन होती है? चार। कौन कौन सी? लेफ्ट राइट टॉप बॉटम। ठीक है, आगे और पढ़ेंगे इसके बारे में। तो मार्जिन समझ में आ गया आपको। चलो अब हम यहाँ देखते हैं इंसर्ट टेबल में। तो आपको हमेशा फिक्स्ड वाला ही रखना है। ये तो होता विंडो के हिसाब से, विंडो के हिसाब से मतलब ये वाली मार्जिन से ये वाली मार्जिन तक बिट रहेगी। और दूसरा वाला जो ऑप्शन है वो कंटेंट जितना, मान लो कोई भाई आप एक दुबला पतला व्यक्ति आया, उसको जितनी जगह लग रही वो उतना ही ले लिया, और एक अच्छा हैवी व्यक्ति आया तो उसको जितनी जगह लग रही उतना ही लेगा, वो लेगा कि नहीं लेगा? आप जो पतला वाला वो ऐसा बोलेगा कि इनने इतनी लिया, ज़्यादा लिया तो मैं भी उतना ही लूँगा। अगर बोल रहा है इसका मतलब क्या है, फिक्स्ड कॉलम विड्थ। नहीं बोल रहा मतलब क्या है, ऑटो फिट। दुबला पतला ऑटो फिट हो गया, मोटा भी ऑटो फिट हो गया, मतलब जितनी जगह लग रही। और ये विंडो के हिसाब से मतलब पाँच भी आया तो पूरे फैल के बैठ रहा है, वो कोने से लेके कोने तक, समझ गए आप? तो विंडो के हिसाब से मतलब जितना बड़ा कमरा है, भला दो आए, एक कोने में वो बैठे, एक कोने में वो पूरा कब्जा करके बैठ गए, ठीक है। तो समझ गए ऑटो फिट। तो आपको क्या रखना है, अब एक बात बताओ, यहाँ आपने क्या लिए हो, मान लो पांच रो लिए हो और कॉलम कितने लिए हैं, तीन, इतना लिए हैं। हर बार इतना ही लगेगा क्या? नहीं लगेगा ना। हर बार अगर लगता है तो देखो नीचे क्या लिखा है, remember dimension for new table. Next time के लिए आप इसको सेलेक्ट रख सकते हो अगर आपको सेटिंग बार बार नहीं करना। पर सेटिंग नाम की कोई चीज़ दिख रही है यहाँ पर? सिर्फ नंबर ही तो डालना कॉलम और रो का, क्या अलग करना पड़ रहा है कुछ? बहुत ज़्यादा कुछ रहती तो इसको सेलेक्ट करते। मतलब ऐसा बोल दो कि जैसे एक स्टूडेंट को हमने कोई चीज़ बताए, अब वही चीज़ें नियम जो है वो नेक्स्ट स्टूडेंट सबके लिए क्या हो जाना चाहिए, अप्लाई। तो वो पर्चा कहीं निकाल चिपकाएंगे कि नहीं अपन कि भाई जितने भी स्टूडेंट आ रहे हैं उसके लिए नियम है। तो ऐसे ही न्यू टेबल बनाने के लिए नियम जो भी हमने सेट किए वो नेक्स्ट टाइम आ जाना चाहिए, तो उसके लिए सेलेक्ट कर लेना। नहीं करोगे तो हर बार चेंज करना पड़ेगा, ये दिख रहा है ना आपको, कोई दिक्कत नहीं। अगर सेलेक्ट करोगे तो यही आ जाएगा, नहीं करोगे तो चलो इसको नहीं करते, वैसे ज़रूरत नहीं पड़ती। आ गया। उसके बाद हम देखो लेआउट में जाते हैं।
हेडिंग एक तो हम ऊपर लिख देते हैं, स्टूडेंट इन्फॉर्मेशन या स्टूडेंट एंट्री, कुछ ना कुछ लिख देते हैं। ये टेबल का अंदर जो हमने टॉपिक टाइप करे, जैसे मान लो हमने यहाँ पे लिख दिए क्या, सीरियल नंबर, यहाँ लिख दिए नेम और यहाँ लिख दिए एड्रेस। है क्या ये सीरियल नंबर, नेम, एड्रेस हमने क्या एंटर करे? यहाँ कुछ ना कुछ डाटा रख रहे हैं आप। डाटा मतलब समझते कि नहीं, जानकारी। अब जानकारी डाटा सब अलग अलग होता है, अभी फिर नॉर्मल समझ लो। चलो आशुतोष मिश्रा, स्पेलिंग गलत होगी तो दिल पे मत लेना, ठीक है। ठाकुर साहब क्या नाम है? हाँ, मुकेश सिंह ठाकुर, ठीक है। अंकित वेलवंशी, चलो और कौन है? हाँ नाम बताओ।
रोहित चंदेला।
देखो ये हमने टैब दबाया और आगे क्या आ गया, ठीक है ये आ गया। अब वो स्पेलिंग मिस्टेक दिखा रहा है, कोई दिक्कत नहीं, टेंशन मत लेना उसकी। यहाँ देखो सही लिखा है फिर भी दिखा रहा है। अब देखो यहाँ पे हमको ये हेडिंग ऊपर दे सकते हैं। यहाँ देखो जैसे आप देखते हैं ना स्टूडेंट इंफॉर्मेशन, ऐसे हम लिख सकते हैं, हेडिंग लिख सकते हैं। ये चीज़ आप करते भी होंगे ऐसे बाकायदा, ऐसे सेट करोगे, फॉन्ट बड़े करोगे, ये सारे काम आप करते हो, कलर वगैरह ये सेट करते हो, ठीक है। मान लो हमने ये कर दिए। अब बताओ मुझे, जैसे मान लो ये तो आप बाहर लिख दिए, हम चाहते हैं इसी के अंदर लिखा है। अब भाई इच्छा की क्या बात है, इच्छा कुछ भी हो सकती है, है ना। तो आपको क्या करना पड़ेगा, एक, एक रो लाना पड़ेगा कि नहीं? अभी रो नहीं है हमारे पास, तो रो लाना कल बताया था मैंने। लेआउट में जाएंगे, इंसर्ट एबव या बिलो, कर्सर हमने यहाँ रखे तो एबव, देखो ब्लैंक आ गई। और ब्लैंक में अगर मान लो ये डाटा को हम क्या करेंगे, कॉपी कर सकते? कॉपी नहीं करेंगे, क्या करेंगे? क्यों? क्योंकि दो दो जगह लिखेंगे क्या? दो दो जगह स्टूडेंट इन्फॉर्मेशन आएगा क्या? नहीं। तो यहाँ लाएंगे और यहाँ लाकर क्या करेंगे, पेस्ट। अब बताओ ये अजीब नहीं लग रहा? कायदे से ये दोनों दीवार टूटना चाहिए, है ना, मतलब जो बॉर्डर है वो हो हटना चाहिए। तो एक तरीका तो मैंने बताया, लेआउट में जाके इरेज कर दो, है ना। और दूसरा तरीका जो है, तीनों को क्या करो, सेलेक्ट, और सेलेक्ट करने के बाद देखो क्या लिखा, मर्ज। मर्ज मतलब जोड़ देना, ठीक है। जैसे तीन भाई, दो भाई है, गुस्सा आ गई तो अलग अलग हो गया, फिर भाई बंदी हुई तो बीच में दीवार, भैया ये तो टूटे ही नहीं रहा है, क्योंकि बना है किससे, अंबुजा सीमेंट से, समझ गए। तो ये दिक्कत हो जाती है। तो यहाँ तो हो जाएगा मर्ज, अंबुजा सीमेंट नहीं चलती, यहाँ देखो हो गया। अब इसको सेंटर करने की बारी कि नहीं, तो आपको सेंटर तो पता है, कंट्रोल ई कर दिया करो, आपको बार बार जाने की ज़रूरत नहीं है, वो ही काम करेगा। तो इसलिए शॉर्टकट याद रखना है। पता चल रहा है देखो दो किलोमीटर दूर लेआउट है और दो किलोमीटर दूर होम है, फिर वापस जा रहा है माउस ले जाने में, देखो यहाँ लग रहा है समय। तो आपको कीबोर्ड में क्या बनना चाहिए, शॉर्टकट। तो शॉर्टकट अच्छे से लिखना ही नहीं है, उपयोग भी करना है। डेली जितनी शॉर्टकट है ना, डेली उपयोग करो, तो उससे क्या होगा, आदत में आ जाएगा। और आदत में नहीं आएगा जब तक कीबोर्ड यूज़ नहीं होगा, ये ध्यान रखना। माउस चलाओगे तो दिक्कत में आ जाओगे। चलो यहाँ मर्ज सेल समझ में आ गया।
अब अंबुजा सीमेंट की दीवार तो टूट गई, फिर गुस्सा आ गई, गुस्सा आ गई मतलब फिर से अलग होना है, तो क्या करोगे, फिर से दीवार डालना पड़ेगी बीच में से। तो दीवार डालना पड़ेगा तो एक तरीका तो होता है कि आप कहाँ जाओ, लेआउट में ही ड्रॉ में, ड्रॉ में डालकर आप जो है कहीं से भी दीवार बना सकते हो, परंतु आपको ऐसा नहीं करना। देखो क्या लिखा, स्प्लिट सेल, सेल मतलब ये हॉल को दो भागों में तोड़ दो, ठीक है, तोड़ दो मतलब दीवार डाल दो। तो क्या करेंगे अपन, स्प्लिट सेल, ऐसे जाओ। अब ये बोल रहा है नंबर ऑफ कॉलम, कॉलम मतलब खड़े, यानी कितने सेल में बांटना है, तो कितने में बांटना है, दो में बांटना, तीन में, ऐसे तीन में बांट दोगे, रो तो एक ही रहेगी, क्योंकि अपन किसको बांट रहा है, रो को ही बांट रहा है, तो रो एक ही है, पर कॉलम हम उसमें तोड़ रहा है, ठीक है। तो हम कितने कॉलम चाहिए हमें, तीन। देखो फिर से तीन कॉलम आ गए, चार चाहिए तो चार आ जाते, पाँच चाहिए तो पाँच आ जाते। फिर से भाईबंदी हुई तो फिर से क्या करें। अच्छा एक बात ध्यान दो, यहाँ हमने एक सेल में सेलेक्ट करे, देखो मर्ज सेल क्या हो रहा, दोनों भाई की मर्जी होगी तभी दीवार टूटेगी, ध्यान रखना। और अगर एक भाई चाह रहा है कि भाई ठीक है भाई बंदी जमल है, दूसरा क्या बोल रहा है नहीं तेरे साथ रहना ही नहीं है, तो फिर ऐसे में दीवार टूटेगी क्या, नहीं। तो ये ऑप्शन क्या बोल रहा है, दोनों भाई को तैयार करो, मतलब दो से अधिक तैयार होना चाहिए तभी क्या हो रहा है, वो एक्टिवेट हो रहा है। तो आप दो से अधिक ऐसे घसीट कर क्या करोगे, सेलेक्ट, आप देखो तोड़ दो, समझ गए, मर्ज स्प्लिट समझे कि नहीं। और ये टेबल होता है स्प्लिट टेबल। स्प्लिट टेबल का मतलब होता है कि जैसे ये देखो पांच मेंबर है, पांच मेंबर में से दो मेंबर को अलग करना है अलग टेबल के रूप में, तो आप क्या करोगे, स्प्लिट टेबल। देखो जरा तीन हो गए अलग, तो कर्सर आप और दूसरी जगह रख देना, यहाँ रखो कर्सर नीचे और जाओ कहाँ पे, लेआउट में, और स्प्लिट टेबल। अभी जोड़ेंगे नहीं, ठीक है, भाई भाई अलग हो गए ठीक है, पर कोई दूसरे दुश्मनी हो जाती तो हम मना नहीं सकते, क्योंकि वो बाहर वाला जान दो कहते गया है ना, पर भाई है तो, भाई है तो थोड़ा घनिष्ठ रहता है, भाई बहन है तो बहन और भाई की भी लड़ाई होती है, फिर हो जाता धप्पी चूम हो जाता है, समझते कि नहीं धप्पी चूम, है ना। चलो यहाँ ये टेबल समझ गए। टेबल के लिए आपको अंडू करना पड़ेगा, अगर आप टेबल स्प्लिट कर चुके हो तो आपको अंडू, अंडू मतलब कंट्रोल जेड, कंट्रोल जेड वापसी, ठीक। इधर रियल लाइफ में नहीं होता कंट्रोल जेड, अब मैं रहता बनाने वाला जरूर बनाता अंडू, ठीक है। जैसे कोई एक्सीडेंट हो गया तो कंट्रोल जेड वापसी, फिर उसको दूसरा बोलते लेफ्ट से जा, लेफ्ट से, इधर नहीं, ठीक है, ऐसा बोल सकते कि नहीं। चलो यहाँ आपको तीनों ऑप्शन समझ में आ गए। अब देखो एक और चीज़ जो हम शुरुआत में टेबल लाते समय बना रहे थे ऑटो फिट, ये तीन ऑप्शन आए थे क्या? देखो क्या बोल रहा है, कंटेंट के हिसाब से मतलब जिसको जितनी जगह चाहिए उतनी ले लेगा, विंडो के हिसाब से मतलब रूलर तक ले जाएगा यहाँ तक, है ना, और फिक्स्ड कॉलम विड्थ मतलब जो एक कॉलम की विड्थ है वो सबकी बराबर रहना चाहिए। तो ये तीन ऑप्शन तो हमने वहाँ भी देख लिए। आप चाहे तो अपने हिसाब से हाइट और विड्थ दे सकते हो, है ना, पर इन इनके ऑप्शन की ज़रूरत नहीं पड़ती। अब एक और चीज़ देखो, कभी धोखे से ये व्यक्ति जो है इनने ज़्यादा जगह ले लिया है ना, और एक ये इसने भी क्या ले लिया, ज़्यादा जगह, ये रो पूरी ज़्यादा जगह ले ली। तो अब दोनों पांच भाई में से दोनों ज़्यादा लेकर बैठे हैं, तो क्या होता है बताओ? पंचायत बैठेगी या कोर्ट कचहरी, तो क्या होगा बताओ इसमें? विवाद नहीं, कोर्ट क्या डिसाइड करेगी? विवाद तो हो गया, विवाद हो गया, कोर्ट के पास चले गए हम, कोर्ट क्या डिसाइड करेगी या पंचायत क्या डिसाइड करेगी?
सबको बराबर मिलेगा।
हाँ समझ गए। तो मतलब एक के पास जो है वो थोड़ा सा दो को जाए, थोड़ा सा तीन को जाए, और चार के पास जो है वो भी ऐसा एडजस्ट हो जाए, मतलब बराबर बराबर आए, तभी क्या होगा, झगड़ा समाप्त होगा। तो यहाँ पे देखो दो ऑप्शन दिए होंगे, एक तो डिस्ट्रीब्यूट रो और एक डिस्ट्रीब्यूट कॉलम। तो अभी रो को डिस्ट्रीब्यूट करना है कि कॉलम को?
रोक।
अभी रो ज़्यादा कम है तो आप रो वाले में क्लिक कर दो, देखो क्या हुआ, जो ज़्यादा था वो सब में बंट गया है, तो इसलिए बोलते हैं क्या, डिस्ट्रीब्यूट रो। उसके बाद देखो यहाँ पे ये व्यक्ति को गरीब टाइप, देखो जरा भारी बेइज्जती नहीं हुई, एड्रेस को छोटा सा कर दिए। अब कॉलम कम ज़्यादा है कि रो? कॉलम है ना, तो क्या करोगे, ये देखो फिर से वापसी, दोनों ऑप्शन समझ गए, ठीक है, ध्यान से समझना। उसके बाद दिख रहा अलाइनमेंट। अलाइनमेंट मैंने बताया था तीन होते हैं, लेफ्ट सेंटर राइट, तीन होते हैं, और तीन होते हैं टॉप मिडिल बॉटम। कल भी देखे थे अपन ने, तो कितने होगा, तीन और तीन नौ, छः नहीं बोलना। तो देखो यहाँ पे दिख भी रहा है, दिख रहा है नो अलाइनमेंट, तो नो अलाइनमेंट दिख रहा है। अभी देखो मुझे बताओ, जो टेबल है, टेबल में एक सेल है और सेल के अंदर एक डाटा है, डाटा की स्थिति क्या है बताओ जरा, कहाँ पे है वो, कौन से अलाइनमेंट में है, ये वाला जो डाटा है कहाँ है बताओ? टॉप में, लेफ्ट में है, मिडिल में रहता तो बीचों बीच में रहता है ना, और यहाँ बीचों बीच में रहता, सेंटर में रहता। तो इसका मतलब कौन सा अलाइनमेंट है, देखो जरा ध्यान से, सेलेक्ट भी होगा टॉप लेफ्ट। यहाँ लाकर क्लिक मत करना, सिर्फ आपको वहाँ लाकर कर्सर रखना है। देखो लिखा आ रहा है टॉप सेंटर, यहाँ देखो यहाँ लिखा आता होगा टॉप राइट, ठीक है, नीचे वाले में लिखा आता होगा मिडिल, है ना, मतलब सेंटर। देखो सेंटर लेफ्ट, सेंटर को वो सेंटर इसलिए बोल रहा हूँ उसको समझ में नहीं आ रहा है, अपने को मिडिल ही बोलना है, ठीक है, मिडिल ही रहता है वो। ये बीच वाली लाइन को क्या बोलेंगे, मिडिल। और तीन अलाइनमेंट है ही आपके, तो हम क्या करेंगे बताओ जरा, होना कहाँ चाहिए कायदे से इनको, सेंटर में और साथ में मिडिल में। तो आप बीच वाला सेलेक्ट करोगे, ये देखो, अब देखो जरा, तो ये नौ में से आपकी ज़रूरत जो भी है वो देख लेना। एक और चीज़ देखो, यहाँ पे आपको एक चीज़ और दिखती होगी, टेक्स्ट डायरेक्शन दिख रहा है। डायरेक्शन का मतलब क्या होता है, आप अभी किस दिशा में बैठे हो, दक्षिण। डायरेक्शन चेंज होगा तो आप पूरब में भी हो सकते हैं, उधर जाओगे तो पश्चिम में हो सकते हैं, और उसके पीछे जाओगे तो आप उत्तर में हो सकते हैं। तो आपका वो डायरेक्शन कहलाएगा। ऐसे टेक्स्ट अभी दिख रहा है देखो, जो उसका डायरेक्शन हम चेंज कर सकते हैं। देखो समझ गए? ये देखो, ये उधर साइड देखने लगा, उधर वाला देखना तो ये देखो अब सीधे हो गए। अब सीधे हो गए तो दिक्कत हो गई देखो, तो इसमें क्या करो आप, इसको छोटा कर दो ऐसे, कर सकते हैं ना। उसके बाद क्या दिख रहा है, सेल मार्जिन। मार्जिन का मतलब क्या होता है बताओ मुझे, अभी देखे थे, हाँ आउटसाइड की जगह। अब मार्जिन मतलब दो व्यक्ति बैठे हैं ऐसा मान लो, दो व्यक्ति बैठे ए और बी, और ए और बी के बीच की जो जगह है छूटी हुई कि नहीं, कि बिल्कुल एक के ऊपर एक बैठ जाएंगे, थोड़ी जगह छोड़ेंगे कि नहीं, तो जो जगह छोड़ेंगे वो ही हो गई मार्जिन, स्पेस। समझ गए? स्पेस मेंटेन करो, नहीं बोलते अपन कि बिल्कुल चिपक के बैठ जाते, स्पेस मेंटेन मतलब मार्जिन ध्यान रखो, इसकी भाषा में क्या बोलेंगे, मार्जिन। तो यहाँ सेल मार्जिन का मतलब होता है एक सेल से दूसरे सेल की दूरी। तो देखो सेल मार्जिन अभी क्या है बताओ जरा मुझे, टॉप और बॉटम में तो कुछ नहीं है, लेफ्ट में थोड़ी बहुत है, ठीक है। इसको बढ़ाकर देखो जरा, एक ही को बढ़ाकर देखो, देखो अब मार्जिन दे दिया, इसका मतलब देखो ये बॉर्डर से दूरी हो गई उसकी बहुत ज़्यादा। तो आप देख लेना, अभी हमको उतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, इसको जीरो कर दो। जीरो क्यों कर दे रहा है, क्योंकि हमको ज़रूरत नहीं थी, ठीक है। चलो आगे पेडिंग भी पढ़ेंगे। पेडिंग का मतलब होता है अंदर की दूरी और मार्जिन मतलब आउटसाइड की दूरी। यहाँ देखो आपको जो सीरियल नंबर है देखो वन टू थ्री फोर फाइव दिख रहा है, दिख रहा है, क्रम कोई बिगड़ा है कि सही है? सही है ना। पर इसमें देखो ए बी सी डी दिख रहा है क्या? ए बी सी डी नहीं है, देखो आर आ गया, फिर ए आया, उल्टा सीधा हो रहा। तो हम क्या चाहते हैं, ए वाले को ऊपर रखें, ठीक है। तो आप सबको सेलेक्ट करोगे, देखो क्या आ रहा है, सॉर्ट, अरेंज करना, ठीक है। आप इसमें जाओगे और किसके अकॉर्डिंग सेलेक्ट करना है, सीरियल नंबर या फिर नेम, ठीक है, नेम के अकॉर्डिंग करना। तो यहाँ जाओ और क्या करो, कॉलम टू, और कॉलम टू के हिसाब से टेक्स्ट। असेंडिंग का मतलब होता है ए बी सी डी और डिसेंडिंग का मतलब होता है जेड, जेड बाय एक्स उल्टा, ठीक है, जेड से ए, और ए बी सी डी का मतलब ए टू जेड। उसके बाद देखो यहाँ पे हेडर रो और नो हेडर रो बोल रहा है। हेडर रो करेंगे कि नहीं अपन? हेडर का मतलब होता है सीरियल नंबर, नेम, एड्रेस, एक हेडर है, हेडिंग, और उसके अंदर डाटा क्या है, वन टू थ्री फोर फाइव। तो हेडिंग है कि नहीं इस टेबल में? तो है तो इसको सेलेक्ट रखना है, नहीं है तो क्या रखोगे? हालांकि कोई भी टेबल बिना हेडिंग के बनता है, तो आप ऐसा मान लो इसको सेलेक्टेड रखना है, ठीक है। कभी कभी नहीं होता, उसके लिए दिया ऑप्शन। फिर उसके बाद नेम के अकॉर्डिंग करना है, असेंडिंग करना मतलब ए टू जेड, और कर दो ओके। ओके करोगे, देखो आप ध्यान से देखो यहाँ क्या हुआ, हाँ ए वाले ऊपर आ गए, बी रहता तो उसके बाद आ जाता, सी रहता, डी रहता, पर नहीं है तो नेक्स्ट जो है वो आ जाएगा। रीजनिंग पढ़े होंगे ना आपने, रीजनिंग में वो अल्फ़ाबेट जमाने का आता है, उल्टा सीधा वाले दे देते ढेर सारे, इनको सही क्रम में जमाओ कि कौन पहले आएगा, ठीक है। तो ऐसे ही अल्फ़ाबेट के अकॉर्डिंग। अब ये देखो एक को सुधारने के चक्कर में दूसरा बिगड़ गया। तो आप इससे ये मान सकते हो कि दुनिया में हर एक व्यक्ति को खुश करना पॉसिबल नहीं है। तो दुखी होना है कि अपने को नहीं, अपने को खुश रहना है। अपन खुश है, बाहर वाले थोड़े बहुत साफ सफाई रख दो भाई, हाँ दिमाग में सबको मेंटेन करना है, बाकी खुश नहीं करना, ये नहीं कि खुश ही हो।
और अपन दुखी है, कोई अपन से गुस्सा हो गया तो बोलते वो मेरे से गुस्सा क्यों है? अरे भाई होगा, कोई दिक्कत होगी उसको, क्योंकि वो तो आपके जैसा है नहीं ना, थोड़ा बहुत चेंज रहते ही कि नहीं, सब लोग चेंज रहते हैं। घर में देख लो आप, चार पांच व्यक्ति है, दो ही व्यक्ति बोल दो, दो ही व्यक्ति खुश नहीं रहते, ठीक है, तो होता रहता है थोड़ा बहुत, ठीक। तो यहाँ आप ध्यान रखो, अगर नेम सही है तो सीरियल नंबर गलत है, एड्रेस भी गलत हो जाएगा। अगर आप सीरियल नंबर सही करते तो नेम क्या हो जाएगा, गलत। तो कोई दिक्कत नहीं, एक को सही रखना आपको, है ना। नेम के अकॉर्डिंग ना करके आप क्या करते हो, हेडर रो सेलेक्ट कर लो पहले और सीरियल नंबर को यहाँ पे सेलेक्ट कर लो। क्या कर लो, सीरियल नंबर। असेंडिंग ही करना है, डिसेंडिंग। असेंडिंग का मतलब एक से आगे बढ़ते क्रम में, और डिसेंडिंग मतलब घटते क्रम में। देखो ये सही हो गया तो ये गलत हो गया। तो सॉर्टिंग समझ में आया है ना, किसके अकॉर्डिंग करना वो भी पता चल जाएगा आपको, एड्रेस के अकॉर्डिंग करना, नेम के अकॉर्डिंग या जैसे भी। अगला ऑप्शन क्या दिख रहा है बताओ जरा, रिपीट हेडर रो दिख रहा है। तो ये वाले को तो पहले अपन हटा देते हैं, इसको अपन क्या करते हैं, डिलीट रो। पहले इसको क्या कर लो, कॉपी कर लो या डिलीट रो कर दो, इसको हम ऊपर ही लिखते हैं, वो ऊपर ही अच्छा लगेगा। मैंने बताया था मर्ज करने के लिए। अब बताओ मुझे ये क्या है, ये हेडर है, है ना हेडर। मान लो आपके पास में ऐसे टैब दबाते जाते हैं और पेज फुल हो गया है, हो जाता है कि नहीं पेज फुल? एक ही पेज में रिकॉर्ड रहेंगे, ऐसा विधिक विधान है क्या? ये देखो एक पेज की जगह दो पेज, दो पेज की जगह तीन पेज, ऐसे हो सकता है। देखो अभी तीन पेज में रिकॉर्ड चले गए। परंतु एक चीज़ ध्यान रखना, ये हम तो पेस्ट कर दे रहे हैं अभी, है ना, टाइप नहीं कर रहा हूँ मैं। टाइप इसलिए नहीं कर रहा हूँ क्योंकि आप करना टाइप कम से कम एक दो पेज में। चलो अब इतना भी कॉपी क्यों करें अपन, और ज़्यादा कर लो ना, सीधे सीधे बिल्कुल ठीक। ध्यान से देखो यहाँ पे इसमें हेडिंग है, आप चाहे तो अपन फॉर्मेटिंग कर ले थोड़ी सी, फॉर्मेटिंग इसलिए क्योंकि थोड़ा अच्छा लगेगा, है ना। यहाँ ये अपन ने कर लिए फॉर्मेटिंग, ठीक है। जैसे कोई भी आपको जो अच्छी लगती है आप अपने हिसाब से कर लेना, ये कर लिए, ठीक। और इसके टेक्स्ट भी आप क्या कर सकते हो, बड़े नहीं कर सकते, ये आप अपने हिसाब से कर लेना। कोई भी व्यक्ति को हम प्रिंट देंगे, देते कि नहीं देते प्रिंट निकाल के? आप ऑपरेटर हो, कंप्यूटर ऑपरेटर, आपने प्रिंट निकाले और प्रिंट निकाले तो दूसरा पेज वो पढ़ेगा, तीसरा पेज पढ़ेगा, ऐसे पचास पेज भी हो सकते हैं। तो वो ऐसे कैसे समझेगा ये किसका नाम है? दस बीस पेज जाएगा तो इसकी हेडिंग तो दिखे नहीं रही, रोहित जंगेला कौन है, एम्प्लॉय है, स्टूडेंट है या फिर क्या है, ये क्या है, सीरियल नंबर है या क्या है ये, और यहाँ लिखा क्या है समझ में नहीं आ रहा ना। तो यहाँ तो सिर्फ डाटा लिखा है ना, हेडिंग कहाँ लिखी? तो हेडिंग हमको हर पेज में चाहिए कि नहीं? तो या तो इसको कॉपी कर लो और कॉपी करके क्या कर लो, यहाँ ला के पेस्ट कर दो, पर उसको भी करके देख लेते हैं हम, आपकी मानसिकता वही लग रही थी तो वही कॉपी कर लेते। ये कॉपी करें हमने और यहाँ लाकर हमने एक रो इंसर्ट करें क्या, यहीं राइट क्लिक करोगे देखो इंसर्ट आ रहा है, यहीं देखो क्या आ रहा है, एबव और बिलो। एबव का मतलब क्या हो जाएगा, एबव का मतलब हो जाएगा ऊपर, ठीक है। आ गई खाली रो, खाली रो में लाकर क्या कर देंगे, पेस्ट, हेडिंग आ गई। एक तरीका ये है, पर ये हो जाएगा आपका काम चलाओ, जुगाड़ बोलते हैं कि नहीं, इंडिया, इंडिया के अंतर्गत जुगाड़ ज़्यादा चलता है। आप देखो ध्यान से, यहाँ पे दिक्कत क्या होगी, ये देखो मार्जिन दिख रही है आपको, ऊपर वाली मार्जिन हमको अभी इतनी है, कम भी हो सकती है और ज़्यादा भी हो सकती कि नहीं हो सकती। तो मान लो आपकी मार्जिन जो है, देखो ये डबल एरो आ रही है ऊपर नीचे, इसको अपन कम कर देते हैं। अब ध्यान से देखो हेडिंग कहाँ गई, जिसको लाया था काम सरल करने के लिए वो और बिगाड़ के चली गई, तो दिक्कत नहीं होगी। तो ऐसा काम हम करेंगे क्या, अभी जो जुगाड़ टेक्नोलॉजी करे वो करेंगे क्या, नहीं, हालांकि कर सकते हैं, ठीक है, पर नहीं करेंगे। तो अभी क्या कर दें अपन, अंडू कर दें, इसको भी कर दो और इसको भी अंडू और इसको भी अंडू, वापस, ठीक है। नीचे वाले पेज में बेसिक करते तो मार्जिन दिक्कत करती, तो हमको सबसे सरल तरीका क्या करना है, रिपीट किसको करना है, इसी हेडिंग को करना है, करना है ना। तो अपन ने क्या करें, सेलेक्ट करेंगे कि नहीं उसको, नहीं करेंगे तो पता कैसे चलेगा। मान लो किसी व्यक्ति को हमने बोले सभी क्लास में जाकर निगरानी रखो, किसी व्यक्ति को मतलब टारगेट करना पड़ेगा, नहीं करेंगे तो अपन ने ऐसा बोल दी किसी एक व्यक्ति को हर क्लास में जाकर निगरानी रखना है, वो क्या बोलेगा, तू चल जा तू चल जा, ऐसा वैसा, टालते टवेलते वो आखिरी में पहुंच जाएंगे और फिर टीचर आएगा तो क्या बोलेंगे, मैंने इसको बोला था वो नहीं गया वो नहीं गया, ऐसा ऐसा करके वो काम बिगाड़ देंगे। तो इसलिए क्या करना पड़ेगा, पहले सेलेक्ट, समझ गए। और लेआउट में जाके आपको क्या सेलेक्ट करना है, रिपीट हेडर रो। जैसे हमने रिपीट हेडर रो करे, देखना चमत्कार। अब आप सोचोगे मार्जिन कम ज़्यादा करके देखें, चलो आपकी मानसिकता भी पूरी कर लेते। आप कितने ऊपर चले जाओ, मार्जिन छोड़ना नहीं छोड़ना आपकी मर्जी, जो हेडिंग है वो जहाँ है वहीं रहेगी, समझ गए। हर पेज के टॉप में जो रहना है वो रहेगी, ठीक है। तो समझ में आया कि नहीं है, है ना। सेलेक्ट नहीं करोगे तो वो हेडर रो एक्टिवेट होगा क्या, नहीं होगा। बिना निशाना लगाए गोली थोड़ी चलाएंगे, ये भी तो होता है ना। चलो ये समझ में आ गया आपको। अब देखो एक अच्छा अच्छा चीज़ देखते हैं अपन, एक टेबल बना लेते हैं या इसी टेबल को हम क्या करते हैं, कॉपी कर लेते हैं, ठीक है। ये टेबल हमारी कॉपी हो गई और इसको कर देते हैं अपन स्टाइल को नॉर्मल। स्टाइल को क्या कर दें, यहाँ टेबल डिज़ाइन में जाकर नॉर्मल इसलिए कर दे रहे हैं क्योंकि हमको स्टाइल नहीं चाहिए। और इसमें हेडिंग है क्या, तो इंसर्ट करेंगे राइट क्लिक करके। अच्छा, उतना दूर जाने की ज़रूरत नहीं, लेआउट में जाके आप क्या करते थे, एबव और बिलो, तो आपको कहीं भी ऐसे राइट क्लिक करके देखो क्या आ रहा। राइट क्लिक समझते कि नहीं, माउस में लेफ्ट ही काम करते, राइट मतलब शॉर्टकट ऑप्शन लाना। तो यहाँ देखो क्या करेंगे, लेफ्ट राइट करेंगे, एबव बिलो करेंगे। एबव बिलो मतलब नीचे लाना, ऊपर लिया हमने। और यहाँ फिर से लिख दो क्या आप, सीरियल नंबर, यहाँ लिख दो नेम और यहाँ लिख दो एड्रेस। एड्रेस भी कुछ भर देते, नहीं तो अच्छा नहीं लगेगा उसको। चलो सी डब्ल्यू क्यों लिखे हम, पूरा पूरा लिखो ना, हाँ, अब मैं बताता नहीं हूँ कि छिंदवाड़ा का है, परंतु यहाँ लिखने से पता चल जाते हैं कि टॉप में अपन लिख रहे हैं, मतलब फर्स्ट प्रायोरिटी किसको दे रहे हैं, अपनी सिटी को देंगे ना, फिर अपने दे अपने मध्य प्रदेश की राजधानी को, फिर जबलपुर सांस्कृतिक राजधानी, चौथे नंबर पर बोल दो इंडस्ट्रियल राजधानी, मतलब औद्योगिक राजधानी इंदौर। तो ये चार सिटी आ गई, मतलब देखो सबसे बड़ा जिला और हमारा, तो मतलब सबसे इम्पोर्टेंट, फिर राजधानी वो भी इम्पोर्टेंट, फिर अन्य राजधानी भी इम्पोर्टेंट है, बाकी चीज़ों का मतलब। चलो ये हो गया हमारा टेबल। एंटर मार के अपन क्या ले आते हैं उसको नए पेज में। अभी आपका टेबल है, चलो इंदौर छूटा था यार, हाँ वही तो मैं सोचूं एक और कहाँ गया। देखो टेबल सेलेक्ट करें, टेबल है अभी, हमको डाटा में बदलना, कोई बोलता नहीं टेबल गलती से बना दी, डाटा वही चाहिए था, पर टेबल नहीं चाहिए, ठीक है। तो आप इसको डाटा में बदलोगे तो कैसे बदलोगे बताओ, एक एक कॉपी करके ले जाओगे, ले जाओगे ना, कॉपी करके ले जाओगे, या एक लिखोगे दो लिखोगे, ऐसे करके धीरे धीरे करके टैब मार के लिखोगे। तो आप उतनी सारी झंझटें नहीं करना, सीधे सेलेक्ट करो, कहाँ जाना, और देखो क्या दिया है, मतलब टेबल से टेक्स्ट में ले जाना, सीधे आपको क्लिक करना है। वो बोल रहा है देखो किस में बदलना है, पैराग्राफ में बदलना है, टैब में बदलना है, कॉमा में बदलना है, या अदर आप चाहते हो, तो आप कोई भी एक सेलेक्ट रख लो, ठीक है। इसलिए रखना है क्योंकि वो सेपरेट करेगा ना उसको, कॉमा से करोगे, देखो ऐसे कॉमा कर दो और ओके कर दो, देखो सबको कॉमा से सेपरेट करा होगा उनने, करा है कॉमा से सेपरेट करा मतलब सीरियल नंबर, फिर कॉमा लगा के नेम, फिर कॉमा लगा के नेक्स्ट, ऐसे करके वो आगे लाते जाएगा। ऐसे देखो नीचे वाले में भी करा उनने। अब एक चीज़ देखो, अभी तो आप अंडू कर सकते हो, है ना, तो टेबल आ जाएगा, पर आप इसको सेव कर देते हो और फिर वापस से खोलते हो नेक्स्ट डे, तो अंडू तो होगा क्या? नहीं, डॉक्यूमेंट खुला रहता तभी तक अंडू होगा, ठीक है, पर उसके बाद नहीं होगा। तो हम क्या करेंगे, देखो इंसर्ट में कहाँ था टेबल, हाँ देखो यहाँ एक ऑप्शन दिया होगा ड्रॉ टेबल, समझ में आया कि नहीं, उसे उधर देखे थे, मतलब मॉडिफाई करने के लिए, या बना भी सकते। कन्वर्ट टेक्स्ट टू, वहाँ दिया था टेबल टू टेक्स्ट और यहाँ दिया है टेक्स्ट टू टेबल। तो अभी हमको बना सकते कि नहीं, परंतु वही चार फॉर्मेट फिर से आएंगे, ध्यान से देखना, ये देखो चार फॉर्मेट आ रहा है, पैराग्राफ में है आपका डेटा, कॉमा में है आपका डेटा, टैब में है या अदर में, तो जो है वो ऑटोमेटिक आ जाएगा। अभी कॉमा में, पर आप टैब में भी दे सकते थे, टैब में दिए हैं और कॉमा आ रहा तो टैब सेलेक्ट कर लेना, पर वो इतना समझदार है कि कॉमा दिए तो वो कॉमा ले लेता है, ठीक है, पर ज़बरदस्ती आप बोलोगे टैब में तो गलत बात कहलाएगा, ठीक है। जैसे मान लो कोई व्यक्ति बड़ा है और दरवाजे से घुस रहा है, तो वो उसकी मर्जी से खुद ब खुद एडजस्ट हो जाएगा। आप बोलोगे नहीं खड़े खड़े घुस, झुक मत, तो क्या दिक्कत होगी बताओ जरा।
वो उसके अकॉर्डिंग एडजस्ट हो रहा है। तो ऐसे यहाँ पे भी क्या हो रहा है, उसके अकॉर्डिंग क्या बोल दिया उन्होंने, कॉमा में रखे आपने, मतलब पूरा डाटा कैसे टाइप करे आपने, कॉमा में, तो उनने खुद ब खुद ले लिया। पर आप ज़बरदस्ती बोलोगे नहीं नहीं हमको कॉमा वाला नहीं चाहिए, हमको टैब वाला चाहिए, तो गलत कहलाएगा कि नहीं वो? तो आप क्या करो, कॉमा सेलेक्ट करो। बाकी ऊपर का मामला देखो, प्रीवियस में देखे हमने कुछ देखें तो वो ऑटोमेटिक दे रहा है, देखो तीन कॉलम आएंगे पांच रो आएगी, है ना। तो ये ऑटोमेटिक आ गया तो ठीक है, नहीं आया बदल सकते हो, हालांकि बदलना नहीं पड़ता। देखो टेबल बन गया। कभी आप कर देते हैं ना पैराग्राफ मोड में टाइप कर दिए, कोई बोलेगा टेबल बदलो, तो एक एक करके ना बदल के आप कैसे बदलोगे बताओ। इंसर्ट में जाओगे और आपको जाना कहाँ पे, convert to table, text to table. चलो बाकी का ऑप्शन यहाँ पे काम के नहीं है, क्यों नहीं है काम के? आप देखो एक्सेल, एक्सेल आप अभी पढ़े हो क्या? नहीं, आगे पढ़ेंगे, ठीक है। जानते होंगे एक्सेल मतलब डाटा एंट्री के लिए काम आता है भाई, सीट बनाते हैं, तो एक्सेल की सीट से आप टेबल ला सकते हो, हालांकि ज़रूरत नहीं पड़ती। देखो ये ऊपर एक्सेल का एनवायरनमेंट आ गया होगा, देखो फॉर्मूला वगैरह आ गया। तो यहाँ आप जो भी डाटा टाइप करना है ऐसे टाइप करो और बाहर क्लिक कर दो, आपका टेबल बनकर आ जाएगा। हालांकि इसकी ज़रूरत कब पड़ती है, जब सीट ऑलरेडी बनी बनाई है, कहाँ पे, एक्सेल में। कोई बोलता है कि हमको MS Word का फॉर्मेट में डॉक्यूमेंट चाहिए, तो एक्सेल की सीट को आप यहाँ इंसर्ट कर लो टेबल के रूप में, कर सकते हैं कि नहीं, ठीक है। तो ये बाद में आएगा जब एक्सेल बना लेंगे और देखेंगे ना। फिर देखो नेक्स्ट एक और ऑप्शन दिख रहा है क्विक टेबल। क्विक का मतलब क्या होता है, आसानी से, जल्दी, फास्ट, है ना। ये देखो मई वाला, देखो जो भी कैलेंडर बनाना बने बनाए दिए। देखो यहाँ पे स्टूडेंट की एंट्री वाला टेबल दिख रहा है फॉर्मेटिंग सहित। जैसे आपको कैलेंडर चाहिए तो आप ऐसे क्लिक कर सकते हो, ठीक है। नाम चेंज कर दो, तारीख बदल दो, लाल पीला हरा नीला, छुट्टी कर देना, जो भी है, छोटा छोटा लिखना मत, छुट्टी बस कर सकते हैं। तो ये बने बनाए टेबल, समझ में आए? तो हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट कौन से है, एक तो ये है ऊपर वाला जो बना बनाया रहता है, दूसरा इंसर्ट टेबल, तीसरा कन्वर्ट टेक्स्ट टू टेबल। बाकी चीज़ें तो बताना है, पता होना चाहिए कि आसपास किन चीज़ों से हम गुजरे हैं, नहीं तो पता चल रहा है ड्रॉ टेबल और इन तीनों को याद नहीं रखे तो दिक्कत हो जाएगी ना। पूछेगा वो इनमें से कौन सी विधि से टेबल नहीं बनता है, तो हमारे दिमाग में क्लिक करेंगे हम कि हाँ यार इन इन चीज़ों से बनता था, जो नया दिखेगा उसको निपटा दो, निपटा दो मतलब राइट आंसर वही होगा। क्वेश्चन अच्छे से पढ़ा करो। चलो इसको डिलीट करना कैसे करेंगे, यहाँ राइट क्लिक करके आ रहा है कि नहीं, देखो जरा, आ रहा है डिलीट टेबल, तो ऐसे करके आप डिलीट कर सकते हो, समझ गए। चलो अब टेबल में और क्या बचा बताओ जरा। लेआउट में पूरा हो गया, एक चीज़ बची, बची है फॉर्मूला। तो फॉर्मूला तो हम एक्सेल में अच्छे से पढ़ेंगे, फिर भी मैं यहीं पे आपको थोड़ा सा इसके बारे में बता देता हूँ। फीस हम रख लेते हैं, एड्रेस की जगह क्या कर देते हैं, कुछ भी ऐसे नॉर्मल आप टाइप कर दो, अस्सी हज़ार पचास हज़ार जो भी करना है। ये हमने करे, यहाँ कर दो और यहाँ कर देते हैं हम ठीक है, अब हमको ऊपर वाले सभी सेल को क्या करना है, जोड़ना है। जोड़ना मतलब सम करना कहलाता है। ऊपर वाले सभी सेल की वैल्यू को क्या करना है, जोड़ना है। तो उसके लिए क्या करते हैं हम, फॉर्मूला। और जोड़ना है तो देखो ऑटोमेटिक क्या आ गया, सम। और एबव का मतलब ऊपर, जितनी भी चीज़ें ऊपर दी है वो क्या हो जाना चाहिए, सम। तो क्या करेंगे, ओके, कुछ नहीं करना है, वो देखो टोटल जोड़ लिया। ठीक, तो ये सम होता है, बस इस समय बस काम करता है, बाकी चीज़ें जो है अच्छे से काम नहीं करती, हम एक्सेल में करेंगे। ठीक, तो आपको टेबल समझ में आ गया, अच्छे से प्रयोग करना उसका, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। ठीक है, वर्किंग विद टेबल, यही अकेला आधा आधा एक घंटे का रहता है मतलब हमारा, मतलब पढ़ने का। तो देखो यहाँ से करना आपको ये, तो बाकी चीज़ें कोई काम की नहीं है। आप इसको सेलेक्ट करोगे, ये देखो व्यू ग्रिड लाइन को आप जो है क्या कर सकते हो, यहाँ देखना टेबल डिज़ाइन बनेगा ये वाला, इसमें देखो हमने ये करे, और यहाँ देखो ग्रिड लाइन जो है आपकी अभी दिख रही है। और यहाँ जाओगे आप कहाँ पे, टेबल लेआउट में, तो व्यू ग्रिड लाइन देखो यहाँ पे ग्रिड लाइन आ गई होगी, देखो ये, ये देखो दिख रही है पतली सी, है ना, खुरदुरी खुरदुरी। और अगर आप उसको क्लिक कर दोगे तो देखो क्या हो गया, बंद हो गया ना। एक और चीज़ आपको अभी अच्छे से समझ में नहीं आ रहा है, तो यहीं देखो हमने बॉर्डर छोड़े थे क्या, नो बॉर्डर कर दो, ठीक है, नो बॉर्डर करे तो बॉर्डर दिख रही क्या अभी, है ही नहीं तो कहाँ से दिखेगी। ठीक है, तो आप लेआउट में जाओगे, व्यू ग्रिड लाइन करोगे, देखो आप देखो ध्यान से, ग्रिड लाइन का मतलब होता है एक नक्शा दिखाना। प्रधानमंत्री महोदय आ रहा है न, मैपिंग कर देते कि नहीं भाई किस दिशा से जाएंगे, कौन कौन सा रूट होगा, है ना, और उस रास्ते में इतनी सफाई होगी, चार्ट लिए होंगे जैसे, चार्ट लिए होंगे जैसे, समझते कि नहीं, समझते कि नहीं, थाली अपन खाते कि नहीं खाना, तो चाट लेते कि नहीं पूरा, तो चाट लेते हैं तो थाली ऐसी लगती है धुल गई जैसी, है ना, वैसे वैसे ठीक है वो। तो ऐसे ही बाकी शहर की रोड कैसी होनी चाहिए, खराब रहे फर्क नहीं पड़ता, पर जिस रोड से वो गुजरेंगे उस रोड को क्या करेंगे, वो चाट लेंगे, मतलब साफ सफाई इतनी हो जाएगी कि बिल्कुल क्लीन, समझ गए। तो ऐसे ही यहाँ ग्रिड लाइन क्या करेगी, एक मैपिंग कर रही है भाई इस जगह से इस जगह तक ये कॉलम है, ठीक है। तो आप ग्रिड लाइन दिखाना छुपाना जब बॉर्डर नहीं रहती तब काम करती है, ठीक। पर बॉर्डर है तो क्या कहोगा, देखो बॉर्डर तो रहती है, देखो यहीं पे हम देखेंगे, ये देखो बॉर्डर दिख रहा है, यहाँ पे भी बॉर्डर है, ऑल बॉर्डर कर दो, यहाँ पे बॉर्डर आ गई। अब बाद में जब बॉर्डर देंगे जो स्टाइल दी है वही आएगी। बॉर्डर एक बार हटा दो, फिर दोबारा से बॉर्डर दे दो, पूरे टेबल में आ जाएगी, ठीक। चलो बताओ मुझे पिक्चर में क्या नहीं बना था। पिक्चर देखते हैं, दिस डिवाइस से एक पिक्चर लेके आते हैं, ठीक है, और पिक्चर में ऑनलाइन लाना बताता हूँ आज। जैसे मान लो ये लोगो ले आते हैं हम सतपुड़ा लॉ कॉलेज का, ठीक है, ठीक है, ये लोगो आ गया। अब इस लोगो को छोटा बड़ा करना ये तो बन गया होगा आपसे, है ना। उसके बाद इसमें स्टाइलिंग करना भी बन गया होगा, बना था ये, ये बना था कि नहीं, बन गया था। उसके बाद मैंने बताया था आपको पोजीशन, पेज में नौ प्रकार से आप इसको रख सकते हो, ऊपर नीचे जो भी जिस जगह रखना। और मैंने बताया था टेक्स्ट के बीच में कैसे मेंटेन करना। चलो आप एक चीज़ देखते हैं हम, इसके ऊपर लिखने की बारी हो रही थी, है ना। तो जैसे मान लो इसको हमने सेलेक्ट करे और यहाँ हम लिख देते हैं, यहाँ लिख देते हैं हम, चलो कुछ भी लिख देते हैं, ये लिख दिए। इसको टेक्स्ट को इसके ऊपर लाना है, तो टेक्स्ट को ऊपर लाना है तो इसको पहले सेलेक्ट करो और वही पिक्चर फॉर्मेट में जाओ और रैप टेक्स्ट की जगह यहाँ देखो आप लिख दो बिहाइंड टेक्स्ट। बिहाइंड टेक्स्ट का मतलब क्या होगा, टेक्स्ट के पीछे चले जाना, ठीक है। और इन फ्रंट ऑफ टेक्स्ट का मतलब टेक्स्ट के ऊपर आ जाना। तो आप क्या करोगे, नीचे नीचे करोगे, देखो टेक्स्ट आ गया कि नहीं ऊपर। आप इसको टैब मार के इसके ऊपर लिख सकते हैं जो भी लिखना है, वो बैकग्राउंड में चली गई एक तरीके से, ठीक है। हम वाटर मार्क भी देखेंगे आगे, पर वाटर मार्क जो है पूरे पेज के लिए काम करता है। पिक्चर आप पर्टिकुलर जैसे आप बोले थे ना टेबल में लाना है, ठीक है। जैसे टेबल हमने दी है, एक टेबल खाली ले आते हैं ऐसा करके, और यहाँ हम क्या करते हैं पिक्चर इंसर्ट करते हैं। अब मैं पिक्चर आपको बताता हूँ, दिस डिवाइस की जगह क्या बताता हूँ, स्टॉक इमेज या फिर ऑनलाइन पिक्चर। तो आप पहले क्या देखो, ऑनलाइन। स्टॉक का मतलब होता है ये बने बनाई चीज़ें रहती हैं ऑनलाइन में, दोनों का मतलब ऑनलाइन ही है। ऑनलाइन पिक्चर में गए, आपके कंप्यूटर में इंटरनेट कनेक्ट होना चाहिए, पता चल रहा है आप बिना इंटरनेट कनेक्शन के वो बोले आ क्यों नहीं रहा, दिक्कत हो जाएगी ना। तो कौन सी लाना है, जो भी एप्पल लाना है, ठीक है। और एप्पल में जो भी लाना है, फ़ोन वाला ला सकते हैं, जो भी है, इसको लाए अपन ने। और क्या करना है, देखो ये कहाँ से आई कैसे आई, सारी चीज़ें उसकी इन्फॉर्मेशन दिख रही है। छोटा कर लो वैसे ही जैसा हम करना चाहते हैं। तो ये देखो ये आ गया। अब इसमें अपने को क्या करना है, क्रॉप करना है। लेआउट में जाओ, देखो ये क्रॉप का ऑप्शन आता होगा, इन लेआउट में नहीं, यहाँ पिक्चर फॉर्मेट में जाओ, देखो आ रहा है। क्रॉप करोगे और क्रॉप करके आप चाहे तो देखो आउटसाइड वाले एरिया जितना चाहिए उतना आप क्या कर सकते हो, ये देखो। और इसको अब ये बेचारा गरीब देखो यहाँ रहना चाहिए तो वो बाहर कहीं भी भाग जा रहा है, ठीक है। तो उसके लिए इसमें एक चीज़ और करना है, जिसको हमने यहाँ रैप टेक्स्ट की जगह इन लाइन विद टेक्स्ट कर दो, ठीक है। और इन लाइन विद टेक्स्ट करके यहाँ लाख छोड़ दो। अब आगे जगह पे ये दोनों ऑप्शन, ये वाला जो ऑप्शन, इसमें इतने ऑप्शन है कि आप कैसे भी उसको मैनेज कर सकते हो पिक्चर को। तो आप खुद से प्रयोग करके देख ला। देखो इन लाइन विद टेक्स्ट का मतलब होता है ऊपर है और नीचे है, ठीक है। स्क्वायर का मतलब चारों तरफ, ठीक है। टाइट का मतलब स्क्वायर ही का बड़ा भाई बोल दो, ठीक है। ये स्क्वायर को कम ताकत है और टाइट को ज़्यादा ताकत है, तो ये किनारे किनारे रहेगा। थ्रो का मतलब होता है अपने अनुसार मैनेज कर लें। टॉप और bottom in line with text का होता है, और बिहाइंड का मतलब पीछे और इन फ्रंट का मतलब सामने। और आपको ये रखना है, ये दोनों, ये दोनों ही ऑप्शन करना। बिहाइंड कब काम करोगे, जब लिखना है, ठीक है।
एक और चीज़ देखो, जैसे मान लो आपने एक क्या लाए हो पिक्चर, दिस डिवाइस में जाओ और यहाँ से आप क्या कर लो, डाउनलोड में देखते पिक्चर रखी होगी क्या। ये देखो ये पिक्चर आ गई। अभी पिक्चर कैसी बताओ जरा, रेक्टेंगल है कैसी है? रेक्टेंगल मतलब चौकोन है ना, पर आप चौकोन नहीं रखना चाहते, कैसे रखना चाहते इसको? सर्कल में। तो एक तरीका वो है कि शेप ले आओ गोल वाला, उसके अंदर पिक्चर ले आओ, पर ये जो आ गया है उसी में देखो क्रॉप आया, क्रॉप में देखो ऐसे क्लिक करेंगे, पहले तो हम सिंपल क्रॉप कर रहे थे ये वाला, ये देखो ये आ रहा है क्या, चेंज है ना शेप के हिसाब से। तो शेप कौन सा रखना है, ये देखो जो सा रखना वो ले लेना। कहाँ गया सर्कल, सर्कल ये वाला है ना। तो आपको कुछ नहीं करना है, जो चीज़ पहले से आ गई उसमें अप्लाई कर दो, ठीक। तो यहाँ पर करके देखना। और क्या नहीं बन रहा था पिक्चर में बताओ, यही पूछ रहे थे, ठीक है। और बहुत सारी चीज़ होती है। और देख लो यहाँ पे, ये देखो बॉर्डर बताया था मैंने, आप मान लो बॉर्डर ले आते हो, बॉर्डर कैसी आई बताओ जरा अभी, वाइट, वाइट बॉर्डर को आप अपने अनुसार ग्रीन कर सकते हो। ये देखो बॉर्डर का है, है ना, ये बॉर्डर में आप देख लेना, मैं रेड कर देता हूँ। पिक्चर के इफेक्ट भी आप कर सकते हैं। ग्लो मतलब समझते ही कि नहीं, हाँ ग्लो मतलब हो जाता है चमक, है ना, चेहरे में चमक होती है। वैसे देखो ये भी आसपास देखो ग्लो है ना। और इसके अलावा आप देखो ये सारे ऑप्शन उपयोग करके देखना, पिक्चर के इफेक्ट है। उसके अलावा देखो पिक्चर लेआउट भी आप बदल सकते हो। पिक्चर लेआउट का मतलब होता है, मान लो इस पिक्चर के साथ आपको टेक्स्ट भी लिखना है, तो देखो ये आ गया और यहाँ लिख दो आप क्या, किस चीज़ की पिक्चर है वो, मान लो कंप्यूटर की है, ये आपने कंप्यूटर लिखे और इसको क्लोज कर दो, तो देखो ये पिक्चर किसकी, कंप्यूटर की है, यहाँ टेक्स्ट के साथ लिखा गया, ठीक। तो ज़्यादा उपयोग नहीं है इसका हालांकि, परंतु फिर भी है ऑप्शन, तो उपयोग करके देखना। तो पिक्चर का अच्छे से उपयोग करना आप और टेबल का। बाकी शेप का तो ऐसे ही नॉर्मल है जैसे पिक्चर है। आइकॉन और थ्री डी मॉडल भी बता दूंगा, ऑनलाइन काम करते हैं। फिर हम बात करेंगे किसकी, स्मार्ट आर्ट, चार्ट और स्क्रीनशॉट। चार्ट मतलब चार्ट नहीं होता, चार्ट है ना, चार्ट मतलब खाने वाला और चार्ट मतलब डायग्राम, मतलब डेटा को ग्राफिकल रूप में, प्रेजेंटेशन के रूप में प्रदर्शित करना। बाकी और ऑप्शन है काम काम के, तो वो हम देखेंगे नेक्स्ट टाइम।